इस वीडियो में हम विल्समेर हाक रेक्षिन एस वेल एस मेकनिजम के बारे में डिसक्स करेंगे विल्समेर हाक रेक्षिन विल्समेर हाक रेक्षिन is the most common method for the formylation of aromatic rings formylation means addition of a formyl group this group on organic compounds and इस रेक्षिन को एंटन विल्समेर एन अलब्रक फॉक ने डिसकबर किया इस रेक्षिन इन्वाल्ब्स एरोमेटिक एलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिटूशन मेकानिजम इस रेक्षिन में हम active aromatic compounds को रेक्ट करवाते हैं इस्थ्टिटूटर पॉ لمहाँ इस राफरोअ चीर्व और मॉल्स ऑ इसको हम रिएक्ट करवाएंगे विल्समेर हाक रीजन से, that is N-phenyl-N-methyl-Pormamide. इन दा प्रेजन्स ओफ फोस्फोरोस अग्जी क्लोराइड. इस मेथोग्जी बेंजीन इस अन एक्टिव अरोमेटिक कंपाउंड, इस आलसो एन एथर, एंड जो मेथोग्जी ग्रुप है, वो और्थो पैराडिरेक्टिंग ग्रुप है. इट मेंज कि जो एलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिटूशन, इस फॉरमाइलेशन जो होगी, वो और्थो और पैराडिरेक्टिंग पर होगी. इट मींज कि हमें two types of products मिलेंगे, one is ortho-substituted product, another one is parasubstituted product. और इसके साथ N-methyl-anilene की formation होगी as a side product. का ये अ इससे एन-methyl-anilene की पर हम फॉस्वरस ऑक्जी खलोर ईकलुराइड की प्लेस पर हम्-फॉस जीन को भी दूज कर सकते हैं। next is the mechanism, mechanism के first step में हम electrophile की formation करेंगे और दूसरे step में electrophile substrate के साथ react करेगा तो हमें desirable products मिल जाएंगे now first step that is the generation of electrophile और इस reaction में electrophile है chloro-imnium ion तो सबसे पहले हम chloro-imnium ion की formation करेंगे this is n-phenyl-n-methyl-formamide इसको हम react करवाएंगे phosphorus oxy chloride से जो nitrogen पर lone pair है वो इस bond पर shift होंगे और यहां से attack होगा phosphorus पर तो यहां से एक chlorine group remove हो जाएगा तो हमें immun ion की formation होगी next जो जहां से chlorine group remove हुआ है वो इस carbon पर attack करेगा और यहां से यह bond oxygen पर shift हो जाएगा next जहां से यह bond nitrogen पर shift होगा और nitrogen पर से positive charge हट जाएगा और carbon पर positive charge आएगा तो हमें formation होगी इलेक्ट्रो फाइल की इस इस क्लोरो इमनियम आयन next step में हम methoxy benzene को react करवाएंगे इलेक्ट्रो फाइल से जो आक्सिजन पर लोन पर प्रेजेंट हैं वो इस bond पर shift होगे और यहां से अटैक होगा इस carbon पर इस oxygen पर positive charge जाएगा next जहां से यह एच ग्रूप रमूब होगा यह bond यहां पर और यह bond oxygen पर चला जाएगा further हम इस compound को aqua sodium acetate से react करवाएंगे तो हमें major product that is ortho substituted product formation होगी this is a major product along with N-methyl aniline thank you please subscribe to my youtube channel and don't forget to like share and comment